नेपाल में हो रही भारी बारिश का असर गोरखपुर से होकर बहने वाली सभी नदियों पर दिखाई दे रहा है। इस सीजन में छठी बार राप्ती और रोहिणी नदी खतरे के निशान को पार कर गई है। जिले में जितनी भी नदियां बहती है, सब इस वक्त उफान पर है। जिला प्रशासन ने भी संभावित बाढ़ के खतरों को लेकर अपनी तैयारियां तेज कर दी है। डीएम ने सिंचाई विभाग को बांधों के निरीक्षण करने के निर्देश दिए हैं। बता दें कि आपदा विभाग राहत पैकेट तैयार कर लिया है, साथ ही जानवरों के लिए भी भूसे का इंतजाम किया गया है।
में भारी बारिश ने तबाही मचा के रखी है। वहां पे 200 के करीब लोगों की बारिश के कारण मृत्यु हो गई है, जबकि सैकड़ों लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं। नेपाल की सेना और प्रशासन ने हजारों लोगों को रेस्क्यू किया है। वहां हो रही मूसलाधार बारिश का असर गोरखपुर से होकर बहने वाली सभी नदियों पे पड़ा है। पूर्वांचल के करीब 11 जिले इस वक्त संवेदनशील हैं, जिसको लेकर मुख्यमंत्री yogi adityanath ने भी अधिकारियों को दिशा निर्देश दिया है कि वो सतर्क रहें, सावधान रहें, कहीं भी बाढ़ की स्थिति आने पे तुरंत राहत सामग्री पहुंचाई जाए और जो लोग बाढ़ में फंसे उनको तुरंत सुरक्षित स्थानों पे पहुंचाया जाए। गोरखपुर जिले की अगर हम बात करें तो इस सीजन में छठी बार ऐसा हो रहा है कि राप्ती रोहिणी नदियां खतरे के निशान को पार कर गई हैं, जबकि जिले से जितनी भी नदियां बहती हैं इस वक्त उफान पे हैं, या तो वो खतरे के निशान को पार कर गई हैं या फिर वो खतरे के निशान के करीब पहुंच गई हैं। एक बार फिर से जिला प्रशासन इस बाढ़ से निपटने की पूरी तैयारी में जुटा हुआ है। जो राहत सामग्री है उसको बांटने की तैयारी है। सबसे अधिक दिक्कत इन बाढ़ में जो मुरुंड गांव हो जाते हैं वहां पे पीने के पानी और जानवरों के भूसे की होती है। इसको भी लेकर जिला प्रशासन सतर्क है कि जानवरों को भूसा उपलब्ध कराया जाए और उसको लेकर बाकायदा टेंडर जारी हो गया है और प्रशासन का आपदा विभाग लगातार ऐसे गांव में ऐसे जगहों पे संपर्क में है जहां पे इस तरीके की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। इसी के साथ जो राहत सामग्री का वितरण है वो भी लगातार जब पिछली बार नदियां बढ़ी थी तब भी किया गया था और इस बार भी तैयारी पूरी करके रखी गई है। अगले पांडे के साथ रामगोपाल द्विवेदी, news18 Gorakhpur.